Hi friends, आप देख रहे हैं VS Astrology। मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं VS Astrology में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Venus in sixth house, शुक्र कुंडली के छठे घर या छठे भाव में होंगे तो क्या फल देंगे। दोस्तों, लेसन की शुरुआत करने से पहले कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। पहली बात, शुक्र के मैं यहाँ पर जो भी फल बताऊं, जो भी परिणाम बताऊं, उसके अनुपात पर पहुंचने से पहले उसकी डिग्री देख लें। यदि शुक्र की डिग्री 10 से लेकर 20 तक है तो वो अपने ज्यादा फल देंगे। यदि शुक्र की डिग्री 10 से नीचे या 20 के ऊपर है तो उनके फलों में कमी आएगी। तो डिग्री जरूर आप शुक्र की यहां पर देख लें। अगली बात दोस्तों ये कि शुक्र की एक दृष्टि होती है। शुक्र जहां बैठते हैं वहां से अपने सातवें घर को भी देखते हैं, अर्थात सातवें घर को भी प्रभावित करते हैं। यदि आप जानना चाहते हैं कि दृष्टियां क्या होती है तो इस चैनल की playlist astrology lesson in Hindi में जाएं, फर्स्ट वीडियोस देखें, आपको एक बेसिक जानकारी मिल जाएगी। अगली बात दोस्तों ये कि शुक्र जब छठे भाव में होते हैं तो सामान्यतः अच्छे फल नहीं देते। सामान्यतः शुक्र के अच्छे फल नहीं मिलते जब वो छठे भाव में होते हैं, तब बुरे फल ही मिलते हैं। लेकिन एक स्थिति है जब शुक्र यहां पर अच्छे फल देंगे, वो स्थिति है विपरीत राजयोग की स्थिति। यदि शुक्र विपरीत राजयोग यानी छठवें, आठवें या बारहवें भाव के स्वामी है और लग्नेश की स्थिति भी यदि कुंडली में अच्छी है तो शुक्र छठवें भाव में बहुत अच्छा फल देंगे, अन्यथा शुक्र के खराब फल मिलेंगे। तो दोस्तों, विपरीत राजयोग की स्थिति में शुक्र बहुत अच्छा फल अपना दे सकते हैं, अन्यथा सारे खराब फल शुक्र के यहाँ पर मिलते हैं। तो यदि शुक्र के खराब फल मिल रहे हैं तो यहाँ पर अच्छी बात यह है कि शुक्र की डिग्री जितनी कम या जितनी ज्यादा हो, कहने का मतलब शुक्र की डिग्री 0, 1, 2 या फिर 27, 28, 29 हो, वो बहुत बेहतर है यदि शुक्र खराब है तो। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि शुक्र के क्या फल मिलते हैं। चूंकि अधिकतर विपरीत राज्यों की स्थिति पूरी तरह से नहीं बन पाती, इसलिए शुक्र खराब फल देते हैं। वो मैं आपको फल बता देता हूं। यदि व्यक्ति को शुक्र की महादशा या अंतर्दशा चल रही है और चूंकि छठवां घर छोटे मोटे रोगों का है, कोर्ट केस का है, लिटिगेशन का है, शत्रुओं का है, तो इन सब चीजों से व्यक्ति को नेगेटिविटी मिलती है, इन सब चीजों से व्यक्ति को हार मिल जाती है। व्यक्ति छोटी मोटी बीमारियों से परेशान रहता है, अपने शत्रुओं से व्यक्ति परेशान होता है। हो सकता है उसके सामने उसे दिखते हो उसके एनिमीज, नहीं तो हिडन एनिमीज हो, उन उन लोगों से व्यक्ति परेशान रहता है। यदि व्यक्ति आ, का कोर्ट केस चल रहा है तो उसे जीतने में बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है या फिर जीतने के चांसेस कम हो जाते हैं।
यदि व्यक्ति कहीं से कर्ज लेता है तो उसे चुकाने में उसे दिक्कत जाती है। तो मेरी यहाँ पर सलाह यह है कि शुक्र की यदि महादशा या अंतर्दशा चल रही है और शुक्र खराब है तो कर्जा तो बिल्कुल भी ना ले, चाहे किसी व्यक्ति से चाहे कहीं बैंक से, वरना कर्जा चुकाने में व्यक्ति को दिक्कत जाती है, परेशानी जाती है। जब शुक्र अपनी दृष्टि बारहवें भाव में डालते हैं तो व्यक्ति का खर्चा बढ़ जाता है, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, इस तरह से काम हो जाता है। हाँ, ट्वेल्थ हाउस विदेश सेटलमेंट का घर जरूर है, फॉरेन सेटलमेंट का घर जरूर है, तो व्यक्ति फॉरेन सेटल जरूर हो सकता है शुक्र की महादशा या अंतर्दशा में। बाकी सारे नेगेटिव इफेक्ट मिलते हैं, खर्चे व्यक्ति के बढ़ जाते हैं, इवन अस्पताल का खर्चा व्यक्ति का बढ़ सकता है, क्योंकि बारहवां घर अस्पताल के खर्चों का घर भी है। तो दोस्तों इस तरह से नेगेटिव इफेक्ट मिलते हैं जब शुक्र खराब हो, और यहाँ पर खराब भी है और नीच के भी है तो और ज्यादा खराब फल देंगे। नीच के यानी छह नंबर या कन्या राशि के साथ शुक्र यदि छठवें भाव में बैठे हैं तो बहुत ज्यादा खराब फल शुक्र के मिलेंगे। ऐसी स्थिति में शुक्र का उपाय करना भी बेहद जरूरी है, जो कि मैं इस वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। लेकिन हम अच्छे फलों की भी चर्चा कर लेते हैं। यदि शुक्र विपरीत राजयोग की स्थिति में बैठे हैं तो क्या फल देंगे। दोस्तों शुक्र यदि विपरीत राजयोग की स्थिति में है और व्यक्ति को शुक्र की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो सारे शत्रुओं पर व्यक्ति विजय प्राप्त करता है। व्यक्ति का स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है, बड़ा चढ़ा रहता है। <clears throat> व्यक्ति यदि कहीं कोर्ट केस व्यक्ति का चल रहा है तो वहां भी उसे आ, वो भी उसका पास होता है, उसमें भी उसे जीत मिलती है। साथ ही साथ व्यक्ति यदि कहीं से कर्ज लेता है, बैंक से या किसी व्यक्ति से कर्ज लेता है, तो उसे इन्वेस्ट करके उसे दुगुना तिगुना करके उससे कमाता है। मतलब कर्जे से व्यक्ति को उन्नति मिलती है। व्यक्ति विदेश सेटल हो सकता है। जब शुक्र अपनी दृष्टि बारहवें भाव में डालते हैं तो व्यक्ति विदेश सेटल हो जाता है और वहां से उसे फायदा मिलता है। कहीं भी खर्च होता है तो खर्चा नहीं होता, उसका इन्वेस्टमेंट होता है और उसे आगे चल के उससे ज़रूर कुछ ना कुछ लाभ मिलता है। तो इस तरह से शुक्र अपने बहुत अच्छे फल देते हैं यदि विपरीत राज्यों की स्थिति में बैठे हैं तो। व्यक्ति खुशनुमा रहता है, स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है। तो इस तरह से शुक्र अपने अच्छे फल देते हैं। दोस्तों शुक्र चूंकि यदि आपके खराब हैं तो आपको शुक्र देव का एक बीज मंत्र है, ओम शु शुक्राय नमः। इस बीज मंत्र की एक माला का जप रोज आपको जरूर करना चाहिए। शुक्रदेव के खराब फल में जरूर शांति आपको मिलेगी। चलिए दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.